नमस्ते दोस्तों, मैं मोरे वर्षा आपके अपने YouTube चैनल पर स्वागत करती हूँ। जैसा कि आप जानते हैं, हमने पहाड़ी हिंदी की गढ़वाली, नेपाली एवं पहाड़ी हिंदी का थोड़ा बहुत परिचय पिछले दो वीडियो में देखा था। आज हम उसी पहाड़ी हिंदी की दूसरी बोली कुमाऊंनी बोली का परिचय देखने वाले हैं, ठीक है। तो इसके साथ ही यहाँ पर जो पहाड़ी हिंदी है कुमाऊंनी बोली को देखने के बाद समाप्त हो जाती है। इसके बाद हम आने वाली दूसरी जो बिहारी हिंदी की बोलियां देखेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। कुमाऊंनी इसका जो अर्थ है यानी कुमाऊंनी बोली का अर्थ, माध्यमिक पहाड़ी की प्रमुख बोली कुमाऊंनी का क्षेत्र कुमाऊं है, इस कारण इस बोली का नाम कुमाऊंनी पड़ा है। कुमाऊंनी या कुमायूं शब्द का संबंध संस्कृत कुर्माचल से है। इस बोली पर भोट तथा राजस्थानी बोलियों का काफ़ी प्रभाव दिखाई देता है, ठीक है। इसके बाद इस बोली की जो प्रमुख उपबोलियां है जिसमें है खसपरजिया यानी खसपरिया, कुमेया, फल्दकोटिया, पछाई यानी पछाही, चौगरखिया यानी चौगरखिया, गंगोला, दानपुरिया यानी दनपुरिया, सिराली यानी सिरियाली या सिरखाली, सोरियाली यानी सोराली, अस्कोटी, जोहारी, रौचो भेसी और भोटिया आदि, ठीक है। अब इस बोली का जो उद्भव है, शौरसेनी अपभ्रंश से इस बोली का विकास हुआ है। इस बोली का जो क्षेत्र है कुमायूनी तथा या कुमायूं तथा उसके आसपास का जो क्षेत्र है इस बोली का रहा है प्रमुखता। इस बोली का प्रयोग क्षेत्र के नैनीताल, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़, चमोली तथा उत्तरकाशी जिलों में प्रमुख रूप से किया जाता है, ठीक है। अब इस बोली की जो बोलने वालों की संख्या है जॉर्ज ग्रियर्सन के अनुसार चार लाख के ऊपर इसकी संख्या बताई जाती है या बताई गई है। इस बोली का जो साहित्य है उसमें है, इस बोली में साहित्य रचना पिछले कुछ वर्षों से हो रही है, लेकिन इसके पहले इस बोली में साहित्य रचना कोई भी नहीं मिलती है। प्रमुख साहित्यकारों में जैसे अभी कुछ पिछले वर्षों से या पिछले कुछ वर्षों से इस बोली में साहित्य लिखा जा रहा है, तो उसमें गुमानी पंत, शिवदत्त सत्ती और कृष्णदत्त पांडे आदि इस बोली के प्रसिद्ध साहित्यकार जाने जाते हैं, ठीक है। अब इस बोली की जो विशेषताएं हैं उसमें है कुमाऊंनी बोली में भी कुछ ध्वनि परिवर्तन हमें दिखाई देते हैं। वह इस तरह है कि न छोटा न के लिए बड़ा न, जैसे बहिन, बेनी, किसान, किसान। ल के लिए ड़ का प्रयोग होता है, जैसे बादल तो बादल, काला, कालो आदि। कुमाऊंनी में अकारण अनुनासिकता जो पाया जाता है, जैसे चावल यानी चाड़, जो, जोन, इस तरह। कुमाऊंनी बोली में के आदि में ह का और अंत में आ का आगमन पाया जाता है, जैसे हो और के लिए होर, सात के लिए शाता, बिसा के लिए तीशा आदि। कुमाऊंनी बोली में संज्ञा के जो रूप है इस तरह मिलते हैं, जैसे बल्द, बल्दन, बल्दो, चेलो यानी लड़का, चाला आदि। कुमाऊंनी में प्रयुक्त कुछ सर्वनाम भी इस तरह है, जैसे मैं, मैं, हेम, लोग, तू, तू, त्विले, वी, ऊ, ऊ, एकनी, एकनी, केवे, कै, केन, कौ, कुन आदि। ठीक है, इस तरह कुछ सर्वनाम भी इसमें प्रयुक्त है। उसके बाद कुमाऊंनी के विशेषण भी विशिष्ट है, जैसे एक्का, द्वि, द्विया, बारह, तेरह, चौदह, सोल, तेईस, पेलू यानी पहला, दूसरू, तीसरू आदि। ठीक है, इसके बाद कुमाऊंनी बोली की कुछ क्रिया भी इस तरह है, जैसे मारन, मारनू, मारनो, मारी, मारिया छन, मारलो आदि। ठीक है, इस बोली में मुख्य पहचान इसकी सहायक क्रियाएं हैं, यानी इस बोली को अगर पहचानना है तो इसकी सहायक क्रियाएं इस तरह है, जैसे छू, छू, छे, छे, छो, छा, छियूं, छुयूं, छिए, छियो आदि। ठीक है, इस बोली में क्रिया विशेषण भी प्रयुक्त होते हैं। जिस तरह भिन्नता हमें अलग-अलग बोलियों में दिखाई देती है, उसी तरह इसमें भी क्रिया विशेषण भी अलग है। उसमें है ईत के या वा, जित के, भोल, भोल यानी कल, भोव यानी आने वाला कल, पोहू परसों, कथली यानी कभी, तल्ली यानी नीचे, मल्ली यानी ऊपर आदि। ठीक है, अब इस तरह इस बोली की कुछ विशेषताएं रह चुकी हैं और ये विशेषताएं भी आपको याद रखनी होगी अगर बोलियों को या अलग-अलग बोलियों का अध्ययन करना है तो, या अलग-अलग बोलियों की भिन्नता को पहचानना है तो विशेषताओं को याद रखना बहुत ज़रूरी होता है। और परीक्षा की दृष्टि से भी ये महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इसका उद्भव, इसका क्षेत्र, इसकी उपबोलियाँ बहुत बार परीक्षाओं में पूछी जाती है। हिंदी विषय से संबंधित ये जानकारी और हिंदी भाषा से संबंधित ये जानकारी आप लोगों को कैसे लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। इसके साथ ही हमारी अब बिहारी उपभाषा एक खाली रही है, उस बिहारी जो भाषा की उपभाषा की हम दो तीन बोलियाँ जो नेट के पाठ्यक्रम में भी रखी गई है और प्रमुख रूप से जो बिहारी हिंदी का जो परिचय है वह भी हम देखेंगे आने वाले वीडियो में। तब तक के लिए यहाँ पर हम रुकेंगे, जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।